मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ। <clears throat> यह अच्छा समय जो प्रभु ने फिर दोबारा दिया कि आप लोगों के सामने विवाह से संबंधित अगला विषय को हम वचन के आधार पर देखने जा रहे हैं और इस सेशन में हम DIVORCE या तलाक से संबंधित परमेश्वर का वचन क्या कहता है उस विषय को हम ध्यान देंगे। क्या तलाक देना वचन अनुसार है? क्या वचन उसकी अनुमति देता है? उस विषय को हम ध्यान देंगे। आइए उस विषय में जाने के पहले अपने सिरों को झुकाएँ और हम प्रार्थना करें ताकि परमेश्वर की आत्मा इस विषय को सीखने और समझने में हमारी सहायता करे। हमारे अनुग्रहकारी पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं। बाप, पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन के विषय में कई बातों को सीखने के लिए आपने पिछले दिनों में सहायता किया। प्रभु, आज जब हम इस तलाक से संबंधित विषय को सीखने जा रहे हैं, बाप विनती करते हैं कि आप हम एक एक को इस विषय की गंभीरता को हम समझने के लिए हमारी आप सहायता करें। जब आज के दिन बहुत से वैवाहिक जीवन टूट रहे हैं, घर बर्बाद हो रहे हैं, बच्चे, बच्चों का जीवन बर्बाद हो रहा है, प्रभु तेरी इच्छा को पहचानने के लिए हमें मदद कर। यीशु मसीह के मधुर नाम से हम मांगते हैं, आमीन। इस विषय में, इस, इस सेशन में हम लोग वैवाहिक जीवन में तलाक के विषय में परमेश्वर का वचन क्या कहता है उसको हम ध्यान देंगे। आज जब हम देखते हैं समाज में तलाक करना या स्त्री त्याग करना एक आम बात बनी हुई है और समाज इसको मानती है। समाज बोलती है इसमें कोई गलती नहीं है। वो सोचते हैं, उनका समाज का कहना, अगर आपका पारिवारिक जीवन में वो तालमेल नहीं बनता है तो साथ रहकर कोई मतलब नहीं है, आप DIVORCE कर लें और अगला, अगला शादी रच लें। सो समाज बहुत बहुत कुछ अपने हिसाब से बात करता है, लेकिन आपने और मैंने ध्यान रखना है, हमारा जीवन परमेश्वर ने हमें बनाया, हमसे परमेश्वर से बढ़कर किसी और को हमारे जीवन में इतना, इतना गहरा रुचि नहीं है जितना हमारे सृष्टिकर्ता को है। सो इसलिए मैंने और आपने समाज के सोच के अनुसार नहीं चलना। आज बहुत से लोग समाज जो कहता है उनके स्टैंडर्ड के अनुसार चलते हैं और दुखी और परेशान होते हैं। आइए तलाक के विषय में परमेश्वर का वचन क्या कहता है पढ़ेंगे हम लोग। मलाकी उसका दूसरा अध्याय उसका सोलह वचन, मलाकी की पुस्तक उसका दूसरा अध्याय उसका सोलह वचन मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं। क्योंकि इस्राएल का परमेश्वर यहोवा यह कहता है कि मैं स्त्री त्याग से घृणा करता हूं और उससे भी जो अपने वस्त्र को उपद्रव से ढांपता है। इसलिए तुम अपनी आत्मा के विषय में चौकस रहो और विश्वासघात मत करो, सेनाओं के यहोवा का यही वचन है। मैं दोबारा वो बात आपके सामने रख रहा हूं कि मैं स्त्री त्याग से घृणा करता हूं। परमेश्वर साफ साफ अपनी इच्छा को अपने वचन के अनुसार, वचन के द्वारा हमारे सामने रखता है कि स्त्री त्याग या तलाक परमेश्वर के नजर में घृणित है। समाज के लिए यह बिल्कुल ठीक है, लेकिन परमेश्वर इस विषय में क्या कहता है कि यह घृणित बात है। क्यों परमेश्वर स्त्री त्याग को घृणित कहता है? उसकी गंभीरता मैंने और आपने समझना है। पर जब विवाह होता है, विवाहिक जीवन, पिछले दिनों में हमने सीखा, विवाह की स्थापना परमेश्वर ने की है। और विवाह की स्थापना में क्या हो रहा है? दो व्यक्ति परमेश्वर को गवाह के तौर पर खड़ा कर कर परमेश्वर से करार करते हैं, वाचा बांधते हैं, परस्पर आपस में वायदा करते हैं। ये एक ऐसा एग्रीमेंट नहीं है जैसे कई कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं। जब आप नौकरी ज्वाइन करते हैं तो उधर भी कॉन्ट्रैक्ट साइन किया जाता कि आपको हम निकाल सकते हैं, आप छोड़ सकते हैं, हम आपको तनख्वाह देंगे, आप हमारी ये सेवा करना है। तो ऐसा एक करार नहीं है विवाहिक जीवन जिसमें स्त्री और पुरुष बोलते हैं <clears throat> जब तक हमारी आपस में बनेगी तब तक हम इकट्ठे रहेंगे। ऐसा नहीं है। परमेश्वर ने इस विवाह की स्थापना जब की है, मृत्यु तक अलग नहीं होना है। उस गंभीरता को मद्देनजर रखते हुए विवाह की करार किया जाता है। सो जब विवाह का करार किया जाता है, उस समय जो वाचा एक दूसरे जब बांधते हैं, उसको मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं। दूल्हा और दुल्हन, मैंने पहले भी पढ़ा, फिर भी इस संदर्भ में मैं वो पढ़ना चाहता हूं। ये पवित्र विवाह परमेश्वर के इच्छा अनुसार होने के कारण परमेश्वर ने अपने पवित्र वचन में दिए गए पवित्र नमूना के अनुसार एक आशीषमय विवाहिक जीवन के लिए क्या आप इस पुरुष को अपनी पत्नी कर कर स्वीकार करने को तैयार हैं? जिस प्रकार तब आप जवाब देते हैं जी।
जिस प्रकार मसीह की दुल्हन कलीसिया मसीह की आज्ञा मानकर अधीन है, क्या आप इस पुरुष की आज्ञा मानकर अधीन रहेंगे? ये दुल्हन से पूछ रहे हैं। तो बोलती है जी हाँ। क्या आप एक अच्छे साथी बनकर आपको प्रेम करोगे? जी हाँ। सुख दुख में, स्वास्थ्य में, कमजोरी में क्या आपकी सहायता करोगे? जी हाँ। क्या आप वायदा करते हैं कि आपके अंतिम श्वास तक आप विश्वास योग्य बने रहेंगे? जी हाँ। पुरुष दूल्हे से भी यही पूछा जाता है। ये पवित्र विवाह परमेश्वर की इच्छा अनुसार होने के कारण परमेश्वर ने अपने पवित्र वचन में दिए गए पवित्र नमूने के अनुसार एक विश्व आशीषमय वैवाहिक जीवन के लिए क्या आप स्त्री को अपनी पत्नी करके स्वीकार करने के लिए तैयार हैं? तब बोलते हैं जी हाँ। बाकी भी आप बोलते हैं। सो ऐसे में दूल्हा फिर प्रतिज्ञा करता है, परमेश्वर के वचन के अनुसार मैं आपको अपनी पत्नी स्वीकार करता हूं। आज से जब तक मृत्यु हमें जुदा ना करे, सुख में, दुख में, स्वास्थ्य में, कमजोरी में, समृद्धि में और दरिद्रता में, मैं आपको परमेश्वर की व्यवस्था के अनुसार प्रेम के साथ पालन पोषण करते हुए आपको संरक्षित करने का मैं ये पवित्र प्रतिज्ञा त्रिएक परमेश्वर और कलीसिया की उपस्थिति में देता हूं। सो जब ऐसा एक वायदा आपने पवित्र कलीसिया के सामने आपने ये, ये जब प्रतिज्ञा की है, फिर इसको तोड़ने की तो बात हम सोच ही नहीं सकते। परमेश्वर का वचन उसकी अनुमति नहीं देता, क्योंकि आपने परमेश्वर को गवाह रखकर करार किया है। सो हमने उस बात का विवाह दो व्यक्तियों के बीच में मृत्यु तक का करार है, हाथ पकड़कर करार किया। यह अंगूठी में नहीं है, मंगलसूत्र में नहीं, हाथ पकड़कर परमेश्वर के सामने आपने वचन दिया। अब मृत्यु के अलावा आपको इसमें से कोई अलग नहीं कर सकता, चाहे कैसे भी कारण आ जाए। ये कार, करार देखिए, परमेश्वर के नजर में परमेश्वर करार को किस नजर से देखता, मनुष्य किस नजर से देखता वो मायने नहीं रखता। परमेश्वर क्यों कहता है स्त्री त्याग से परमेश्वर घृणा करता है? परमेश्वर इसको करार मानता है। परमेश्वर ने भी मनुष्य से नोहा के समय नूह से करार किया है। प्रकाशित वाक्य चौथे अध्याय में परमेश्वर के सिंहासन को जब देखते हैं, उसके पीछे वो मेघधनुष दिखता है। मेघधनुष क्या बताता है? परमेश्वर अपने वाचा का पक्का है। वैसे ही शादी, विवाह, <clears throat> करार, करार यह वाचा है।
इसको हम तोड़ नहीं सकते। तो इसलिए हमने उस वाचा की गंभीरता को समझना है कि कितना गंभीर है, और ये दोनों व्यक्तियों पर लागू है, एक पर नहीं, दोनों पर लागू है। सो परमेश्वर के नजर में ये वाचा गंभीर है। जैसे हम देखते हैं जब नूह के समय पृथ्वी के साथ बांधा है, इसराइल के साथ बांधा है, दाऊद के सिंहासन के साथ बांधा है, बेशक लोग बिगड़ जाए तो भी परमेश्वर अपने वाचा का पक्का है। सो आप और मैं जब परमेश्वर के सामने वाचा करते हैं, उसकी गंभीरता को मैंने और आपने समझना है। पढ़िएगा नीति वचन 20 का 25, नीति वचन 20वां अध्याय उसका 25वां वचन मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं। नीति वचन 20 उसका 25, जो मनुष्य बिना विचार विचारे किसी वस्तु को पवित्र ठहराए और जो मन्नत मानकर पूछ पाछ करने लगे वह फंदे में फंसेगा। मैं दोबारा पढ़ रहा हूं, जो मनुष्य बिना विचारे किसी वस्तु को पवित्र ठहराए और जो मन्नत मानकर पूछ पाछ करने लगे वह फंदे में फंसेगा। अगला नीति वचन 23 का 23, नीति वचन, अ, क्षमा करें, व्यवस्था विवरण 23 का 23, क्षमा करें, व्यवस्था विवरण 23 का 23, जो कुछ तेरे मुंह से निकले उसके पूरे करने में चौकसी करना। तू अपने मुंह से वचन देकर अपनी इच्छा से अपने परमेश्वर यहोवा को जैसी मन्नत माने वैसे ही स्वतंत्रता पूर्वक उसे पूरा करना। मैं दोबारा पढ़ रहा हूं, जो कुछ तेरे मुंह से निकले उसके पूरे करने में चौकसी करना। तू अपने मुंह से वचन देकर अपनी इच्छा से अपने परमेश्वर यहोवा की जैसी मन्नत माने वैसे ही स्वतंत्रता पूर्वक उसे पूरा करना। सो जब आपने वाचा वचन दिया है उसको आपने पूरा करना है। मत्ती 12 का 36, मत्ती रचित सुसमाचार 12 अध्याय उसका 36वां वचन, और मैं तुमसे कहता हूं कि जो जो निकम्मी बातें मनुष्य कहेंगे न्याय के दिन हर एक बात का लेखा देंगे। दोबारा प्रभु यीशु जो कहते हैं, और मैं तुमसे कहता हूं कि जो जो निकम्मी बातें मनुष्य कहेंगे न्याय के दिन हर एक बात का लेखा देंगे। सो अगर आप और मैं वाचा बांधकर उस वाचा को पूरा ना करते हुए तोड़ेंगे तो क्या न्याय के दिन उसका हिसाब नहीं देना पड़ेगा? हम इस बात की गंभीरता क्या समझते हैं? आज बहुत से लोग विवाह के बाद बात जब नहीं चलती है या कुछ बात हो जाती है, तुरंत मन में सोचने लगते हैं, अब छुटकारा कैसे पाया जाए। अब आज मैं खबर सुन रहा था कैसे एक व्यक्ति शादी हो गई, उसका कोई प्रेमिका है, इसका एक बच्चा भी है इस शादी में, एक, ए, अपनी पत्नी को मारने के लिए अपने दोस्त से बात कर कर एक नाग को लेकर आया और दूर बैठकर देखता रहा। इसकी पत्नी को सांप ने जब डस मारा। कुछ महीने पहले एक वाइपर को लाया था, लेकिन यह औरत बच गई थी। एक महीना हॉस्पिटल में रही, बच गई। इस बार नाग लेकर आया और पत्नी को उसके चारपाई में फेंक दिया और खुद की पत्नी को सांप से कटवाया और पत्नी मर गई। और फिर किसी को शक नहीं हुआ, लोगों को बोला घर में सांप आ गया, काट गया। लेकिन फिर कुछ दिनों बाद जब दहेज की बात पत्नी के माँ-बाप से करने लगा तब शक आया, तब फिर कबूला कि उसने ही कटवाया। तो आज कितने जगहों में मिट्टी का तेल डालकर या कितने घरों में मारपीट होता है, घर से निकाल देते हैं, बोलते हैं मायके चले जाओ। तो एक विश्वासी के तौर पर मैंने परमेश्वर के सामने वचन दिया, इस बात को मैंने और आपने ध्यान देना है। परमेश्वर स्त्री त्याग को इतना इतना घृणा क्यों करता है? क्योंकि प-, वैवाहिक जीवन परमेश्वर के उस कलीसिया के लिए जो असली मसीह और कलीसिया के संबंध का छाया है। मूसा ने जब चट्टान को लाठी से जब मारा, परमेश्वर ने कहा मैं तुझे कनान में घुसने नहीं दूंगा। क्यों? वो चट्टान मसीह को दिखाता है और वो छाया है। सो वैवाहिक जीवन असलियत की छाया है। और इधर अगर कोई स्त्री त्याग करे तो परमेश्वर के कलीसिया के संबंध में जो असलियत है उसके ऊपर आंच पहुंचाता है। इसलिए परमेश्वर इसको घृणित समझता है कि असलियत तो कलीसिया और मसीह का संबंध है, और इधर कोई विश्वासी स्त्री त्याग करे या DIVORCE करे सो परमेश्वर की उस असलियत के ऊपर संदेह उठा रहा है कि कहीं परमेश्वर भी तो कलीसिया को कोई त्याग ना दे।
परमेश्वर अपने करार को कितना गंभीरता देता है, उस बात को मैंने और आपने समझना है। इसलिए वैवाहिक जीवन परमेश्वर के महिमा के लिए है, इसको हमने पहले से ही समझना, मैं पिछले क्लासेस में आपको समझाया। पढ़िए मत्ती रचित सुसमाचार उसका 19, मत्ती रचित सुसमाचार उसका 19वां अध्याय, उसका मैं 3 से 9 पढ़ रहा हूं। मत्ती 19 3 से 9। तब फरीसी उसकी परीक्षा करने के लिए पास आकर कहने लगे, क्या हर एक कारण से अपनी पत्नी को त्यागना उचित है? उसने उत्तर दिया, क्या तुमने नहीं पढ़ा कि जिसने उन्हें बनाया उसने आरंभ से नर और नारी बनाकर कहा कि इस कारण मनुष्य अपने माता-पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे। सो वे अब दो नहीं परंतु एक तन है। इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग ना करे। उन्होंने उससे कहा, फिर मूसा ने क्यों यह ठहराया कि त्याग पत्र देकर उसे छोड़ दें? उसने उससे उनसे कहा, मूसा ने तुम्हारे मन की कठोरता के कारण तुम्हें अपनी पत्नी अप-, अपनी अपनी पत्नी को छोड़ देने की आज्ञा दी, परंतु आरंभ से ऐसा नहीं था। और मैं तुमसे कहता हूं कि जो कोई व्यभिचार को छोड़ और किसी कारण से अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करे, वह व्यभिचार करता है, और जो उस छोड़ी हुई को ब्याह करे वो भी व्यभिचार करता है। सो प्रभु यीशु विवाह से संबंधित परमेश्वर की योजना क्या है, इन फरीसियों के सवाल के जवाब में साफ-साफ बता रहे हैं कि विवाह की स्थापना परमेश्वर के नाम की महिमा के लिए है। और इधर हमने लिखा है, उसका 5 में लिखा है, उसका 4 से, उसने उत्तर दिया, क्या तुमने नहीं पढ़ा कि जिसने उन्हें बनाया उसने आरंभ से नर और नारी बनाकर कहा कि इस कारण मनुष्य अपने माता-पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे। सो वे अब दो नहीं परंतु एक तन है, इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा उसे मनुष्य अलग ना करे। सो स्त्री त्याग या पत्नी को छोड़ने का, वो त्यागने का, वो त्याग पत्र का तो त्याग पत्र की तो बात ही नहीं आती है। अब जब फरीसियों ने बोला, मूसा ने जब कहा है, तब प्रभु यीशु ने कहा कि उसमें प्रभु यीशु ने उस मूसा ने तुम्हारे मन की कठोरता के कारण तुम्हें अपनी अपनी पत्नी को छोड़ देने की आज्ञा, तुम्हारे मन के कठोरता के कारण, यह परमेश्वर की योजना नहीं है। सो जब आपने, आप अगर त्याग पत्र की बात सोचते हैं, तलाक की बात सोचते हैं, क्या आपको एहसास होता है कि जो अगले व्यक्ति के साथ आप जो रहने जाएंगे उस पर परमेश्वर की आशीष होगी? एक समस्या से छूटकर आप एक बड़ी समस्या में गिरने जा रहे हैं। आप इसलिए मैं चाहूंगा अगर आप में से कोई ये बात अगर सोचता है, जरा रुके, सोचे, परमेश्वर इस विषय में परमेश्वर की इच्छा क्या है, परमेश्वर का वचन क्या कहता है। परमेश्वर ने दोनों को एक तन कर कर इकट्ठा किया। अब ये दो नहीं, दोनों एक हैं और इसके द्वारा परमेश्वर की महिमा होना है। परमेश्वर ने दोनों को एक क्यों किया? ताकि परमेश्वर अब इनको जब संतान देगा, जैसे हम नर्सरियों में जाकर ग्रीन हाउस देखते, कपड़ा, हरा कपड़ा डाला होता है, उसके नीचे पौधों को उगाया जाता है, वैसे ही समाज कैसा भी हो, परिवार एक ऐसा ग्रीन हाउस है जिधर परमेश्वर ने दिए बच्चों को परमेश्वर के भय में बढ़ाते हैं, उनका व्यक्तित्व बनता है, उनके जीवन में असूल सिखाते हैं और उनको सच्चे मन से चलने के लिए सिखाया जाता है। इसलिए पढ़िए ना व्यवस्था विवरण छठवां अध्याय का छह और सात, व्यवस्था विवरण छठवां अध्याय छह और सात। और ये आज्ञा है जो मैं आज तुमको, तुझको सुनाता हूं, वह तेरे मन में बनी रहे और तू उन्हें अपने बाल बच्चों को समझाकर सिखाया करना और घर में बैठे मार्ग में चलते लेटते उठते उनकी चर्चा किया करना। सो परमेश्वर वैवाहिक जीवन को किस गंभीर नजर से देखता है। परमेश्वर की पूरी इज्जत, आदर इस वैवाहिक जीवन के इस करार पर अटकी है। आपने ध्यान से समझना, परमेश्वर की पूरे पूरे इज्जत को इस करार में अटके हुए हम देख सकते हैं। जब एक व्यक्ति परमेश्वर के सामने आकर करार कर कर फिर जब उसे तोड़ता है, तो मसीह और कलीसिया के संबंध के ऊपर भी वो इस घटना के द्वारा संदेह पैदा करता है। जब ऐसे संदेह पैदा कर रहा, इसका खामियाजा, इसका परिणाम आपको भुगतना पड़ेगा। परमेश्वर हल्के हल्का नहीं समझता है। मत्ती उन्नीस का मत्ती उन्नीस का सात से नौ दोबारा आगे मैं पढ़ रहा हूं। मत्ती उन्नीस उसका सात से नौ, प्रभु यीशु का जवाब। उन्होंने उससे कहा, फिर मूसा ने क्यों यह ठहराया कि त्याग पत्र देकर उसे छोड़ दें? फरीसी पूछ रहे हैं। उसने उनसे कहा, मूसा ने तुम्हारे मन के कठोरता के कारण तुम्हें अपनी पत्नी को अपनी अपनी पत्नी को छोड़ देने की आज्ञा दी, तुम्हारे मन के कठोरता के कारण, परंतु आरंभ से ऐसे नहीं था। और मैं तुमसे कहता हूं कि जो कोई व्यभिचार को छोड़ और किसी कारण से अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करे, वह व्यभिचार करता है, और जो उस छोड़ी हुई को ब्याह करे वो भी व्यभिचार करता है। सो इधर परमेश्वर इसको कैसे देखता है? अब इसके साथ साथ पढ़िए पहला कुरिन्थी सात का पंद्रह से सत्रह। पहला कुरिन्थी उसका सातवां अध्याय पंद्रह से सत्रह। परंतु जो पुरुष विश्वास नहीं रखता, यदि वो अलग हो तो अलग होने दे। ऐसी दशा में कोई भाई या बहन बंधन में नहीं, परंतु परमेश्वर ने तो हमें मेल मिलाप के लिए बुलाया है। क्योंकि हे स्त्री, तू क्या जानती है कि तू अपने पति का उद्धार करा ले, और हे पुरुष, तू क्या जानता है कि तू अपनी पत्नी का उद्धार करा ले। सो इधर विवाह में ये तलाक या त्याग पत्र के लिए कुछ कारण इधर हम पत्रियों में पौलुस के द्वारा पढ़ते हैं। कुछ कारण है जिसके कारण विवाह में अलग होते हैं। उस कारण को भी गंभीरता से समझना। पहली बात, परमेश्वर घृणा करता है। सो ऐसे में परमेश्वर ने विवाह की स्थापना की, त्याग पत्र की स्थापना परमेश्वर ने नहीं, मनुष्य ने की है। दोबारा मैं कहता हूं, विवाह की स्थापना परमेश्वर ने, विवाह त्याग की स्थापना परमेश्वर ने नहीं की, इसका आरंभ मनुष्य ने की है। सो इधर वचन कुछ छूट देता है जिसमें कुछ गंभीर परिस्थितियों में विवाह त्याग हो सकता। उस बात को अच्छी तरह समझना। कुछ गंभीर परिस्थिति, और वो गंभीर परिस्थिति कौन सी है? व्यभिचार की बात आती है। एक बार का व्यभिचार नहीं है उसका आधार। पहली बात मैं चाहूंगा आप अच्छी तरह इस बात को समझे।
व्यभिचार एक इसका आधार है। और दूसरा, अगर जो विश्वास नहीं करता और जिस स्त्री का पति विश्वास ना रखता हो और उसके साथ रहने से प्रसन्न है, वह पति को ना छोड़े। उसका दस से मैं पढ़ रहा हूं। जिनका ब्याह हो गया है उनको मैं नहीं वरन प्रभु आज्ञा देता कि पत्नी अपने पति से अलग ना हो, और यदि अलग भी हो जाए तो बिना दूसरे ब्याह किए रहे या अपने पति से फिर मेल, फिर मेल कर ले, और ना पति अपनी पत्नी को छोड़े। दूसरे से प्रभु नहीं, परंतु मैं ही कहता हूं, यदि किसी भाई की पत्नी विश्वास ना रखती हो और उसके साथ रहने से प्रसन्न हो तो वह उसे ना छोड़े। और जिस स्त्री का पति विश्वास ना रखता हो और उसके साथ रहने से प्रसन्न है, वह पति को ना छोड़े, क्योंकि ऐसा पति जो विश्वास ना रखता हो वह पत्नी के कारण पवित्र ठहरता, और ऐसी पत्नी जो विश्वास नहीं रखती पति के कारण पवित्र ठहरती है। नहीं तो तुम्हारे लड़के वाले अशुद्ध होते, परंतु अब तो पवित्र हैं। परंतु जो पुरुष विश्वास नहीं रखता, यदि वह अलग हो तो अलग होने दे, होने दो। ऐसी दशा में कोई भाई या बहन बंधन में नहीं, परंतु परमेश्वर ने तो हमें मेल मिलाप के लिए बुलाया है। सो इधर हम देखते हैं विवाह त्याग या अ, स्त्री त्याग कौन से परिस्थिति में अनुमति है। नंबर एक, हमने मूसा के विषय में ध्यान दिया, व्यभिचार। अब व्यभिचार बोलने से एक बार का व्यभिचार नहीं है। अगर प-, वैवाहिक जीवन में शारीरिक संबंध परमेश्वर ने स्त्री और पुर-, पुरुष के बीच में ही रखा है, लेकिन इनमें से कोई एक अगर विवाह से बाहर हटकर बाहर किसी से शारीरिक संबंध करता है और उसी आदत में लगा है और उससे बाज नहीं आता है, तब जाकर विवाह त्याग की बात की एक गुंजाइश सोची जा सकती है, वो भी आवश्यक नहीं है। सोचने की एक सोचने की एक गुंजाइश है। जब दो में से एक व्यक्ति अपने जीवन साथी के साथ विश्वासघात कर कर शारीरिक संबंध बाहर किसी के साथ बराबर करता रहता है और फिर उस बात को त्यागने के लिए तैयार नहीं है, तो यह विषय सोचा जा सकता है। नंबर दो, अगर पति या पत्नी विश्वासी नहीं है और वो छोड़ना चाहे तो ये बात सोची जा सकती है।
अगर छोड़ना नहीं चाहते तो विवाह त्याग की तो बात ही नहीं है। नंबर तीसरी एक बात, बहुत से परिवारों के अंदर शारीरिक तौर पर क्लेश दिया जाता है। सो जब बहुत बराबर शारीरिक क्लेश दिया जा रहा है, सहने के बाहर है, तब विवाह त्याग की बात सोची जा सकती है। ये तीन के अलावा और कोई चौथी कोई बात है ही नहीं। ये तीन में भी विवाह त्याग करना जरूरी नहीं, सोची जा सकती है। सो हम प्रभु के दास भी कभी किसी को विवाह त्याग की सलाह देते नहीं, लेकिन जब ये तीन बातें आती हैं तब हम प्रार्थना करते हैं और परिस्थिति में फैसला क्या रह-, लेना उस विशेष परिस्थिति के ऊपर, व्यक्तियों के ऊपर, परमेश्वर की इच्छा के ऊपर निर्भर करता है। सो इसमें भी अब ध्यान रखें, जो व्यक्ति व्यभिचार कर कर विश्वासघात किया उसको विवाह करने की वचन अनुमति नहीं देती, लेकिन जिसके साथ धोखा हुआ है उसको विवाह करने की अनुमति वचन में है। किस आधार पर? क्योंकि इसके साथ धोखा हुआ है, लेकिन दूसरे को इसकी अनुमति नहीं है। लेकिन इसमें भी मैं बार-बार आपसे कहता हूं, यह विवाह त्याग का कोई आधार नहीं है, क्योंकि परमेश्वर की नजर में स्त्री त्याग घृणा है। सो इधर हम देखते हैं पहला कुरिन्थी सात का चौबीस में आपके सामने पढ़ रहा हूं, हे भाइयों, जो कोई दिश, जिस दिशा में, दशा में बुलाया गया हो वो उसी में परमेश्वर के साथ रहना। सो आपने ध्यान रखना, आपके परिवार में आप ऐसे कष्टों में से जाते हैं, शायद आपका पति विश्वासघात करता है, शायद आपका पति या पत्नी विश्वासी नहीं है, शायद आपको बहुत मारा, मारपीट किया जा रहा है, तब आपने प्रार्थना करना है, प्रभु इसमें तेरी इच्छा क्या है, मैं त्यागने को तैयार नहीं, तूने मेरे जीवन में ये जीवन साथी दिया है, मेरी तरफ से त्याग नहीं होगा, लेकिन प्रभु तू मुझे ज्ञान और समझ दे ताकि मैं इस परिस्थिति में तेरी इच्छा को पहचान कर फैसला ले सकूं। लेकिन आजकल बहुत से लोग हैं, ऐसी कोई बड़ी बात है ही नहीं, और बस छोटी मोटी बातों में आपस में बनता नहीं है, हमारे आपस में झगड़ा होता है, पैसे की दिक्कत आती है, खाना बनाना नहीं आता है, ये सारी छोटी मोटी बातें लेकर विवाह त्याग का फैसले में आ जाते हैं। कितना दुख दुख, दुखी, दुख, कितना दुखी एक बात है, छोटी मोटी बातें। हमारे पास कितने लोग ऐसे विषय लेकर आते हैं, ये भी कोई बात हुई कि आपने फैसला कर लिया कि आप इनके साथ रहना नहीं चाहते, फिर किस संदर्भ में आपने परमेश्वर के सामने खड़े होकर यह फैसला किया था? सो इसलिए हम चाहेंगे कि आप किसी फैसले में पहुंचने के पहले आपने प्रार्थना करना है। अगर आपकी परिस्थिति कोई और समझ नहीं पा रहा, आप प्रार्थना करें, प्रभु आपके जीवन में कोई ना कोई सेवक या विश्वासी भाई या बहन को लाए जो आपकी परिस्थिति को अच्छी तरह समझेगा। आप उनसे अपने दिल की बात रख सकते हैं, क्योंकि वो फिर वचन से आपको सिखाएंगे, समझाएंगे कि आपने सामना कैसे करना। क्योंकि अगर आपके बच्चे हो या ना हो, ये परमेश्वर ने हमें कोई इसके बीच में से रास्ता दूसरा दिया नहीं है, लेकिन प्रभु की इच्छा को पहचानना। अब जैसे हमने कहा, जब मारपीट हो तब वो त्याग का एक बात सोच सकते, कारण क्या है उसके लिए मैं दो आयत आपके सामने पढ़ रहा हूं। मत्ती दस का तेईस, मत्ती रचित सुसमाचार दसवां अध्याय उसका तेईसवां वचन, उसमें कहा गया, जब वे तुम्हें एक नगर में सताए तो दूसरे में भाग जाना। मैं तुमसे सच कहता हूं, तो इस्राएल के सब नगरों में ना फिर चूकोगे कि मनुष्य का पुत्र आ जाएगा। इसके साथ प्रेरितों का काम चौदह का पांच और छह, प्रेरितों का काम चौदह अध्याय उसका पांच और छह। परंतु जब अन्य जाति और यहूदी उनका अपमान और उन्हें पथरवा करने के लिए अपने सरदारों समेत उन पर दौड़े, तो वे इस बात को जान गए और लाओ लकाउनिया में, लुस्त्रा और दिरबे नगरों में और आसपास के देश में भाग गए। बोलने का मतलब, मैं सिर्फ दो आयत लिया। जब आपको घर में मारा पीटा जा रहा है और उसमें कोई बदलाव नहीं है, तो इसका मतलब यह नहीं कि आपने परमेश्वर के सामने करार किया तो आप मरते दम तक मार कूट खाते रहेंगे।
बार बार शारीरिक उत्पीड़न होती है, तब ये विषय प्रभु के सामने रखकर फैसला लेना पड़ता है कि इकट्ठा नहीं रह पाएंगे क्योंकि जान का खतरा है। सो तलाक तीन बातों में, अगर बराबर ये व्यक्ति शारीरिक संबंध बाहर किसी से कर रहा है, धोखा दे रहा है। नंबर दूसरा, अगर वो व्यक्ति विश्वासी नहीं है और छोड़ना चाहता है। तीसरा, अगर मारपीट। इन तीन के अलावा स्त्री त्याग या तलाक की तो बात वचन में है नहीं। इसलिए हम चाहेंगे कि आप अगर ऐसी कोई परिस्थिति में से जा रहे हैं, आप प्रार्थना करें, प्रभु के सामने विषय को लेकर आए, कलीसिया में प्रभु के दासों के सामने विषय को रखें और प्रार्थना करें। शायद आपका पति या आपकी पत्नी विश्वासघात करती है, आपके प्रार्थना के द्वारा शायद वो व्यक्ति संभल जाए। प्रभु ने आपके जीवन में वो व्यक्ति को दिया है। शायद आपका जीवन साथी विश्वासी नहीं, आप प्रार्थना करेंगे तो शायद वो विश्वास में आ जाए। शायद आपको मारपीट करता है, शायद वो विश्वास में आ जाए। यानी कोई भी ऐसी परिस्थिति नहीं है जिसमें परमेश्वर बदलाव ला सकता है। आप और परमेश्वर मिलकर परिस्थिति को बदल सकते हैं। सो आपके परिवार में चाहे कैसी भी बात आए, कुछ भी परिस्थिति हो जाए, सबसे उचित हम आपसे विनती करेंगे कि आप प्रभु के चरणों में बैठें, प्रार्थना करें। एक बार फिर मैं मलाकी के वो बात आपके सामने रखता हूं। स्त्री त्याग या तलाक परमेश्वर के नजर में घृणित है, क्योंकि ये एक करार है। सो हमारे मौत के अलावा अलग नहीं कर सकता। सो आइए इस बात की गंभीरता को हम समझते हुए शैतान को आपके पारिवारिक जीवन को बर्बाद करने के लिए हम कोई दरवाजा खोलकर ना दें। प्रभु ने जोड़ा है, प्रभु को एक उद्देश्य है, आपका पारिवारिक जीवन परमेश्वर के नाम के महिमा के लिए। और हम प्रार्थना करेंगे कि आपका वैवाहिक जीवन आशीषमय हो, चाहे कैसी भी बात आ जाए, हमारा प्रभु हमारे साथ है। आप दो और परमेश्वर तीनों मिलकर कैसी भी परिस्थिति को सुधार सकते हैं। शायद आप अपने पति या अपने पत्नी से दूर हैं इस समय, प्रार्थना कर सकते हैं। शायद कोर्ट में कार्रवाई चल रही होगी, आप प्रार्थना कर सकते हैं और प्रभु आप दोनों को जोड़ सकता है। बहुत सी बातें हो चुकी होंगी, जख्म लगे होंगे, लेकिन हमारा प्रभु वो जख्मों को ठीक कर सकता है। जो बातें हो गई, शैतान ने खूब खेला, आप उसके ऊपर जय पा सकते हैं और आपका जीवन देश के लिए, कलीसिया के लिए आशीष का कारण बन सकता है। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे अनुग्रहकारी पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं। विवाहिक जीवन से संबंधित एक गंभीर विषय को हमने चर्चा किया प्रभु। विनती करते हैं इसकी गंभीरता, जो करार, जो वाचा हम तेरे चरणों में बांधते हैं, उसकी गंभीरता को एहसास करने के लिए हम एक एक को मदद कर दे प्रभु, ताकि हमारे विवाहिक जीवन के द्वारा आपकी महिमा हो सके। जो भी हमें देखे हमारे प्रभु की महिमा को देख सके प्रभु। शैतान की युक्तियों को पहचानने के लिए भी मदद कर दे प्रभु। स्वर्ग और पृथ्वी में पूरा अधिकार पाए यीशु मसीह के नाम में विवाहिक जीवन को बर्बाद करने वाली हर एक अंधकार की बंधन को हम आज्ञा देते हैं, परिवारों से दूर हो, जिन्हें परमेश्वर ने जोड़ा कोई और अलग ना करने पाए। प्रभु आपने हमारी प्रार्थना सुन लिया, धन्यवाद देते हैं। सब महिमा आप ही को देते हैं। यीशु मसीह के मधुर नाम से हम मांगते हैं, आमीन, आमीन। प्रभु आपको बहुत आयत में आशीष दे, आपके पारिवारिक जीवन में प्रभु की आशीष हो और बहुतों के लिए आशीष का कारण हो। प्रभु अपना नाम आपके विवाहिक जीवन के द्वारा ऊंचा करे। मारानाथा।